हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं कि जो इस तरह का kilogram का प्रश्न होता है, इसे हल कैसे किया जाता है। तो देख सकते हैं यहाँ पर एक प्रश्न है, एक के जी का दाम अस्सी रुपये है तो अठारह रुपये में कितना होगा। देखिए इस प्रश्न को हम लोग दो तरीका से हल करेंगे। सबसे पहले देखिए यहाँ पर दिया हुआ है एक के जी का दाम कितना है, वह देखिए अस्सी रुपये। तो आपको सबसे पहले इसको लिख लेना है। लिखने के बाद आपको सबसे पहले निकालना है सौ ग्राम का दाम। देखिए सौ ग्राम का दाम को निकालने के लिए जो एक के जी का दाम होता है, इसमें आपको दस से भाग लगाना है, यानी अस्सी को लिखेंगे ऊपर और दस को लिखेंगे इसके बट्टा के नीचे। देखिए एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा, एक से आठ में भाग लगाएं, यह लग जाएगा आठ बार में, यानी एक के जी का दाम अस्सी रुपये है तो सौ ग्राम का दाम कितना हो जाएगा, वह हो जाएगा आठ रुपये। इसको आपको सबसे पहले लिख लेना है। अब देखिए यहाँ पर पूछा जा रहा है कि अठारह रुपये में कितना होगा। देखिए सौ ग्राम का दाम आठ रुपये है तो आपको पहाड़ा की तरह पढ़ना है, यानी दो सौ ग्राम का कितना होगा, वह हो जाएगा सोलह रुपये। देखिए अगर तीन सौ ग्राम हम लोग लेंगे तो वह हो जाएगा चौबीस रुपये। यहाँ पर आपसे अठारह रुपये में पूछा जा रहा है, तो देखिए आपको इससे आगे अब नहीं जाना है। देखिए सौ ग्राम का दाम है आठ रुपये, तो अब आपको यहाँ से निकालना है पचास ग्राम का दाम, यानी पचास ग्राम जो होता है वह होता है सौ ग्राम का आधा, यानी आठ रुपये का आधा कितना हो जाएगा, वह हो जाएगा चार रुपये। यानी सौ ग्राम का दाम आठ रुपये है तो पचास ग्राम का दाम चार रुपये होगा। लेकिन देखिए सोलह रुपये में दो सौ ग्राम मिलेगा, लेकिन इसमें से दो रुपये बच जाएगा। तो अब आपको पचास ग्राम का भी आधा को करना है, यानी पचास ग्राम का आधा कितना होता है, वह होता है पच्चीस ग्राम। पच्चीस ग्राम का दाम कितना हो जाएगा, वह हो जाएगा दो रुपये। यानी पचास ग्राम का देखिए चार रुपये है तो पच्चीस ग्राम का होगा दो रुपये। अब देखिए यहाँ पर प्रश्न में था कि अठारह रुपये में कितना होगा, तो आपको सबसे पहले यहाँ पर जो रुपये दिया हुआ है इसको जोड़ करके अठारह रुपये पुराना है। देखिए यहाँ पर है सोलह रुपये और यहाँ पर देखिए दो रुपये, यानी हम लोग सोलह और दो को जोड़ दें तो वह अठारह रुपये के बराबर हो जाएगा। यहाँ पर आपसे सामान पूछा जा रहा था, तो यहाँ पर देखिए जो भी वज़न है इसको आपको जोड़ देना है, यानी देखिए कितना है, वह है दो सौ ग्राम और यहाँ पर देखिए है पच्चीस ग्राम, यानी दोनों को जोड़े तो यह हो जाएगा दो सौ पच्चीस ग्राम। यानी अठारह रुपये में कितना मिलेगा, वह मिलेगा दो सौ पच्चीस ग्राम। देखिए एक तरीका यह है और एक तरीका मैं आप लोग को और भी बता देता हूँ। देखिए दूसरा तरीका से हल करने के लिए सबसे पहले यहाँ पर दिया क्या हुआ था, वह था एक के जी का दाम अस्सी रुपये। तो देखिए आपको सबसे पहले इस प्रश्न को हल करने के लिए यहाँ पर अठारह रुपये में पूछा जा रहा था, तो आपको सबसे पहले एक रुपये में निकालना है कि सामान कितना मिलेगा। तो देखिए एक रुपये का निकालने के लिए यहाँ पर जो भी रुपये होगा इसको आपको लिखना है बट्टा के नीचे, और जो भी वजन होगा इसको लिखना है आपको ऊपर, यानी एक के जी को लिख देंगे ऊपर। देखिए एक के जी को अब आपको ग्राम के रूप में बदल देना है, यानी यह हो जाएगा एक हज़ार ग्राम, एक के जी में होता है एक हज़ार ग्राम, और इसके बट्टा में देखिए है अस्सी। अब आपको देखिए यहाँ पर संख्याओं को काटना है, एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा। देखिए चार से आठ भी कटेगा और चार से सौ भी कट जाएगा। चार से आठ कट जाएगा दो बार में, चार से सौ कट जाएगा पच्चीस बार में, यानी कितना निकल करके आ गया, वह आ गया पच्चीस बट्टा दो। यहाँ पर देखिए ग्राम लगा हुआ है तो आपको इस तरह से ग्राम को लगा देना है, यानी एक रुपये में कितना सामान मिलेगा, वह मिलेगा पच्चीस बट्टा दो ग्राम। जैसे ही एक रुपये में निकल जाएगा, अब देखिए यहाँ पर प्रश्न में था कि अठारह रुपये में कितना मिलेगा, तो आपको देखिए इसमें अठारह से गुना कर देना है, यानी पच्चीस बट्टा दो ग्राम गुना अठारह, दो से काटे अठारह को, यह कट जाएगा नौ बार में। अब आपको नौ से गुना करना है पच्चीस में, यानी नौ पचे पैंतालीस का पाँच हासिल हो जाएगा चार, नौ दूना का अठारह और हासिल था चार, तो यह हो जाएगा बाईस। यहाँ पर देखिए ग्राम लगा हुआ है तो आपको यहाँ पर ग्राम को लगा देना है। देखिए इस तरीका से भी आंसर 225 ग्राम आ रहा है, यानी आप किसी भी तरह से इस तरह के प्रश्न को हल कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को कर दीजिएगा लाइक, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर लीजिएगा।